हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं PK Siddhant स्वागत करता हूं आप सभी का chemistry by Siddhant sir पे। डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग Organometallic Chemistry का नेक्स्ट लेक्चर देखेंगे। तो इस टॉपिक को हम लोग स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक में हमारे पास एक एग्जाम, एक क्वेश्चन से शुरू करते हैं हम लोग। देखिए हमारे पास कुछ मेटल्स दिए हुए हैं। मेटल दिए हैं कौन कौन, क्रोमियम दिया हुआ है, मैग्नीज है, आयरन है, कोबाल्ट है, निकेल है, ठीक है। और साथ में इसके कुछ सेटअप दिए हुए हैं। क्या सेटअप है? नंबर वन सेटअप ये कह रहा है कि भाई ये फाइव मेंबर रिंग है और इसके नीचे मेटल है और इसके नीचे जो है आपको सेवन मेंबर रिंग है, ठीक है। तो आपको बताना है कि यहाँ कौन सा मेटल होगा। दूसरा कौन सा है भाई, फाइव मेंबर्ड है और इसके नीचे भी एक फाइव मेंबर्ड ही है। आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सा मेटल लगाएंगे। नंबर थर्ड में आ जाइए, यहाँ फाइव मेंबर्ड है और यहाँ पर जो है सिक्स मेंबर्ड है। मैंने आपको पहले बोला कि आप न्यूट्रल एटम मेथड से चलिए, किसी ऑक्सीडेशन स्टेट की ज़रूरत नहीं है। ये फाइव मेंबर्ड है और यहाँ फोर मेंबर्ड है। नंबर फाइव देखिए यहाँ पर आपके पास जो है ये फाइव मेंबर्ड हो गए और यहाँ पर आपके पास थ्री मेंबर्ड हो गए और ये लग गया, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास पांच अलग अलग एग्जाम्पल, इनमें क्या करना है, मेटल को सेट करना है। देखिए अगर मेटल को सेट करते हैं हम तो यहाँ पर क्या होगा वर्ष, देखिए ये फाइव मेंबर्ड और ये सेवन मेंबर्ड, तो क्या हो गया फाइव प्लस सेवन क्या हो गया ट्वेल्व, और ट्वेल्व के साथ यहाँ कितना लगना चाहिए, तो यहाँ पर लगना चाहिए सिक्स, ताकि एटीन हो सके। और सिक्स कौन है भाई, तो ये एस टू डी फोर से क्या आएगा, सिक्स आएगा, यानी कि हमारे पास क्या लग जाएगा यहाँ क्रोमियम। यहाँ देखिए ये पाँच है, ये भी पाँच है, तो पाँच पाँच दस हो गए, तो यहाँ कितने होते हैं आठ, आठ मतलब एस टू डी सिक्स ये आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या लग जाएगा, यहाँ आयरन लगेगा। यहाँ देखिए पाँच और छः, छः पाँच ग्यारह, तो इसका मतलब बचते कितने हैं, सात बचते हैं, तो एस टू डी फाइव यानी कि ये सात। यहाँ पे कौन लग जाएगा, मैग्नीज। ये देखिए पाँच और ये चार, पाँच चार नौ हो गए, तो हमें भी कितने कितने चाहिए, नौ ही चाहिए, नाइन इलेक्ट्रॉन वाले चाहिए। तो कोबाल्ट क्या हो गया, एस टू डी सेवन हो गया, यानी कोबाल्ट। अच्छा देखिए यहाँ पाँच हो गया और ये तीन हो गए, तो पाँच तीन आठ हुए, तो इसका मतलब हमें दस चाहिए, तो दस मतलब निकेल एस टू डी एट, ठीक है, एस टू डी एट, यानी यहाँ पर कौन लग जाएगा, यहाँ निकेल लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि अलग अलग जो है सेटअप के साथ हम अलग अलग मेटल को यहाँ पर पुट कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हम लोग एग्जाम्पल नंबर एक हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन ये है कि भाई आपको V C O whole six minus ये पूछा, कुछ एग्जाम्पल दे रहे हैं, पूछा जा रहा है कि भाई ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, रिड्यूसिंग एजेंट है, ये आपके पास स्टेबल है, स्टेबल मतलब एटीन इलेक्ट्रॉन है। तो V C O six minus को ज़रा चेक कीजिए और वी सी ओ सिक्स को चेक कीजिए।
ठीक है, F E C O whole five को चेक कीजिए। उसके बाद आपको जो है eta five C P two W C O को चेक कीजिए हॉल टू। इसके बाद eta three C P eta five C P W C O whole two को चेक कीजिए और आपको eta five C P eta one C P W C O whole two को चेक कीजिए। इन सबको आपको चेक करना है। चेक कैसे करेंगे भाई? सबसे पहले तो आप इसको क्या निकालेंगे, पहले आप इसके इलेक्ट्रॉन निकालेंगे। चलिए निकालिए electron. V C O whole six है तो वेनेडियम में क्या होता है, स्कैंडियम vanadium S two D three, तो पाँच दो हो गए वेनेडियम के। सी ओ में क्या हो गया, छः दूनी बारह हो गए और एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो गया, तो बारह एक तेरह पाँच अट्ठारह। ना तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, मतलब ना छोड़ेगा ये ना लेगा ना छोड़ेगा, ये क्या करेगा, ये स्टेबल है। वी सी ओ हॉल सिक्स को देखिए, इसमें आपके पास पाँच प्लस बारह सत्रह इलेक्ट्रॉन है। सत्रह इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या हो गया, ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा, अगर खींचेगा मतलब क्या होगा, oxidising agent. F E C O whole five, F E का क्या हो गया, एस टू डी सिक्स हो गया, मतलब आठ और पाँच दूनी दस अट्ठारह, ये भी ना ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ना रिड्यूसिंग एजेंट, एटीन इलेक्ट्रॉन के कारण ये स्टेबल है। Eta five C P two, eta five का मतलब पाँच इलेक्ट्रॉन दे रहे तो पाँच दूनी दस, देखिए ना पाँच दूनी दस, टंगस्टन में क्या हो गया आपको, क्रोमियम के ग्रुप का है तो एस टू डी फोर यानी छः और कार्बन मोनोक्साइड का टू, तो दो दूनी चार यानी कि चार हो गए, दस छः सोलह, सोलह चार बीस, तो बीस हो गया। इसका मतलब क्या हो गया, ये ऑक्सीडाइजिंग नहीं बल्कि रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, ये इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा। Eta three C P eta five C P, देखिए बीस है ये, अब यहाँ पर ईटा थ्री से तीन आए, ईटा फाइव से पाँच आए, टंगस्टन से छः आए और सी ओ हॉल टू से चार आ गए, तो छः चार दस पाँच पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह, ये ना ऑक्सीडाइजिंग ना रिड्यूसिंग, ये stable. Eta five C P eta one C P, देखिए ईटा फाइव का मतलब पाँच, ईटा वन से वन, टंगस्टन छः और कार्बन मोनोक्साइड के दो यानी कि चार, छः चार दस छः सोलह, सोलह का मतलब क्या हो गया कि इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। अब बात समझ, जिसके पास इलेक्ट्रॉन कम होगा तो वो खींचेगा दूसरे को, ऑक्सीडाइज करेगा ना, जिसके पास ज़्यादा है तो वो क्या करेगा, वो इलेक्ट्रॉन दे के क्या करेगा, सामने वाले को रिड्यूस कर देगा, सिंपल सी बात है। चलिए तो अभी हमारे पास कुछ एग्जाम्पल पूछे जा रहे हैं, इन तीनों का स्ट्रक्चर पूछ रहा है, इन तीनों का स्ट्रक्चर पूछ रहा है। चलो ठीक है, सबसे पहले क्या था हमारे पास, eta five C P whole two W C O whole two. देखिए टंगस्टन ऐसे, ये यहाँ, यहाँ एक सी ओ, यहाँ भी एक सी ओ, ठीक है। दूसरा देखते हैं हम लोग, eta five C P Eta three C P tungsten C O whole two. देखते हैं क्या हो गया हमारे पास, टंगस्टन, ये सी ओ एक फाइव मेंबर्ड है, एक थ्री वाला है ये, ठीक है, ईटा थ्री, यहाँ सी ओ और यहाँ सी ओ, और एक क्या हो गया eta one C P, eta five C P, W C O whole two, यानी कि ये कैसा हो गया टंगस्टन, यहाँ पे आपके पास हो गया ये, और यहाँ सी ओ, और यहाँ पे क्या हो गया सी ओ, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा कि हम भाई अलग अलग टाइप के स्ट्रक्चर यहाँ पर हमारे पास क्या हो रहे हैं, बन रहे हैं। एक क्वेश्चन दिया है, बहुत तगड़ा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पर, ठीक है। ओके ठीक है, एक न्यू एक न्यू क्वेश्चन देखते हैं, गौर से देखिए। क्वेश्चन ये है आपको C P C O C N H N, ठीक है, ये क्वेश्चन है आपका। तो भाई प्रॉब्लम ये है कि आपके पास सी पी का पता है इलेक्ट्रॉन, चलो फाइव होता है, सी ओ कोबाल्ट इसका पता है, एच टू डी सेवन होता है, मतलब नाइन होता है, लेकिन सी एन एच एन का पूछा जा रहा है आपको एन क्या होगा, ठीक है, आपको एन का वैल्यू पूछा जा रहा है। एन का वैल्यू कब पता चलेगा आपको, जैसे आपका सी पी है तो सी पी के लिए क्या हो गया, फाइव इलेक्ट्रॉन हो गया, कोबाल्ट का एच टू डी सेवन हो गया मतलब नाइन इलेक्ट्रॉन हो गया, और सी एन एच एन का हमें नहीं पता, हमें C H N H N से हमें पता करना होगा कि इलेक्ट्रॉन कितना निकल रहा है ताकि ये क्या हो सके, एटीन हो सके। तो क्या हो गया nine five fourteen, fourteen plus x, यानी कि एक्स इज इक्वल टू क्या है, फोर है। तो फोर इलेक्ट्रॉन दे, मतलब आपके पास C N H N electron भी फोर दे और साथ के साथ क्या हो जाए आपको कि इलेक्ट्रॉन भी फोर दे दे और इसके पास एन का वैल्यू भी क्या हो दोनों का आपको थ्री ही हो। समझ रहे बात को कि आपके पास क्या हो जाए कि इलेक्ट्रॉन भी आपको क्या दे देगी, मतलब आपके पास ये आपको सी एन एच एन जो हो वो इलेक्ट्रॉन चार दे दे और एन और एन का वैल्यू यहाँ पर इक्वल हो। चलो सोचते हैं, अगर मान लीजिए एन एक को एक रखें भाई, ठीक है, अब मान लीजिए जैसे ये देखते हैं, इसमें देखिए ये चार इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये क्या कर रहा है, चार इलेक्ट्रॉन दे रहा है, लेकिन एक दो तीन चार कार्बन तो चार होगा, हाइड्रोजन एक दो तीन चार दो तीन चार पाँच छः, हाइड्रोजन छः होगा, मतलब ये नहीं हो सकता है। अच्छा ठीक है, ये देखिए तो ये वाला दे सकता है क्या आपको, C triple bond C H और एक H C triple bond C H, ये दे सकता है चार, सही बात, कार्बन भी चार है हाइड्रोजन भी चार है, लेकिन ऐसा सी सी एन एच एन में थोड़े ना आता है। ये तो क्या होता है, ये तो सी टू एच टू का होल टू हो जाता, मतलब ये भी काम नहीं करेगा। अच्छा एन का वैल्यू थ्री रखते हैं अगर, तो ये इलेक्ट्रॉन देने के लिए, ताकि एन का वैल्यू थ्री रख देते हैं अगर सपोज करो, तो हाइड्रोजन कितना होता है सी थ्री, हाइड्रोजन यहाँ पे क्या हो गया दो और यहाँ पे दो आ गया, हाइड्रोजन चार हो गया, मतलब ये भी नहीं होगा। अब आपके पास लास्ट ऑप्शन है सी फोर एच फोर का ये स्ट्रक्चर ट्राई कीजिए, ये वाला, ये इलेक्ट्रॉन तो चार देगा, ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, चार इलेक्ट्रॉन दे रहा है और साथ के साथ इसके पास कार्बन भी चार है, हाइड्रोजन भी चार है। इसका मतलब ये आपके क्या हो गया, आपका जो स्ट्रक्चर मेनली आ रहा है, क्या स्ट्रक्चर आ रहा है आपके पास, तो आपके पास आ रहा है ये रहा सी ओ कोबाल्ट, ये रहा आपको सी पी, ये रहा सी पी, ये क्या रहा आपको सी एन एच एन, मतलब ऐसे, ठीक है, ये, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये होगा, हालांकि ऐसे नहीं, ऐसे दिखाना होगा आपको इसको, इसको दिखाना होगा सी ओ ऊपर सी पी, और यहाँ पे क्या दिखाना होगा, यहाँ पे आपको दिखाना होगा ऐसे, ऐसे दिखा दीजिए, ठीक है ना। तो चलिए इस तरह से क्या हो गया हमारा, जो हो गया सी एन एच एन का वैल्यू, हमें एन का वैल्यू कितना आ गया, फोर आ गया, और स्ट्रक्चर भी आपने फोर का क्या क्या निकाल लिया यहाँ पर। ओके चलिए ठीक है। तो अब यहाँ पर आपसे नेक्स्ट टॉपिक में पूछा जा रहा है, नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि बताओ भाई metal metal bond in cluster, ठीक है। आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है metal metal bond in cluster, ठीक है। आपसे ये टॉपिक है metal metal bond in cluster. अब metal metal bond in cluster का अगर वैल्यू आपको निकालना हो तो कैसे निकालेंगे भाई, चलिए स्टेप वन में आइए। स्टेप वन, स्टेप वन में कह रहा है सबसे पहले कैलकुलेट टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन। देखो Metal Metal Bond का cluster का मतलब क्या है, एक cluster है जिसमें Metal Metal Bond का नंबर पूछ रहा है कि Metal मेटल के बीच कितने बॉन्ड बनाए हुए हैं। तो सबसे पहले आपको बोला कि टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही निकालिए, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन, इसको मैं ए बोले। एग्जाम्पल देखिए, जैसे आपके पास है M N two C O whole ten, ठीक है। अगर आपके पास M N two C O whole ten है तो आपका टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आ जाएगा आपके पास, देखो तो सब इलेक्ट्रॉन जोड़ो, मैग्नीज के पास एस टू डी फाइव होता है तो मतलब सात, तो सात दूनी चौदह, और कार्बन मोनोक्साइड पे क्या हो गया आपको, देखो तो ये आपको दो हो गया, तो दो गुना कितना है दस, तो क्या हो गया सात दूनी चौदह, सात दस दूनी बीस, तो थर्टी फोर, कितना निकल गया total valence electron thirty four. Step two आ जाएगी। स्टेप टू में कह रहा है कि आप एक टर्म निकालिए B, B is equal to होता है N into eighteen minus A, मतलब अट्ठारह की मेटल के हिसाब से एन क्या हो गया, नंबर ऑफ मेटल हो गया कि अट्ठारह मतलब पर मेटल के हिसाब से अठारह इलेक्ट्रॉन, और माइनस क्या कर दीजिए इसमें ए कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ क्या करते हैं, B is equal to N कितना हो गया आपके पास दो, तो दो गुनी अट्ठारह और माइनस ए कितना हो गया चौंतीस, तो बी कितना निकल गया आपको यहाँ पर, बी निकल गया दो। अब स्टेप थ्री निकालिए। स्टेप थ्री कह रहा है कि बी बाय टू कर दीजिए, ठीक है, बी बाय टू कर दीजिए तो एक नंबर आएगा, यही क्या हो गया आपको number of Metal metal bond in cluster, number of metal metal bond in cluster. तो सबसे पहले स्टेप वन देखिए, कैलकुलेट टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना हो गया आपको, ए हो गया। M N two C O whole ten, total valence electron क्या हो गया, सात गुना दो प्लस दो गुना दस बराबर क्या हो गया, चौंतीस। स्टेप टू क्या करा है, B is equal to N into eighteen minus A. तो बी का वैल्यू आपको कैसे निकालना होगा, N into eighteen minus A, तो ये कितना बी का वैल्यू टू आ गया। और स्टेप थ्री क्या हो गया आपको, B by two number of metal, ये ऐसी को बोलते हैं लोग number of metal metal bond in क्या हो गया, क्लस्टर। तो इस तरह से आपको क्या करना होगा, आपके पास पता चला कि ये जो एग्जांपल अभी आप देख रहे थे M N two C O whole ten, तो M N two C O whole ten basically क्या है, ऐसा है। ये देखिए, ये रहा एम एन, ये रहा एम एन, ये पाँच सी ओ एक तरफ है, A C O C O C O C O C O, और इधर भी पाँच सी ओ है, एक सी ओ, दो सी ओ, तीन सी ओ, चार सी ओ, पाँच सी ओ, ऐसे है। और यहाँ Metal Metal Bond कितना हो गया, एक है। अब लोग सर ऐसा पॉसिबल नहीं है सर, ये भी हो सकता है कि सर आपका जो सी ओ सी ओ हो ना सर वो ऐसे हो, हमने जो भी हो, हो सकता है कि सी ओ ऐसे हो, हो सकता है सी ओ ऐसे हो, हो सकता है कि और भी सी ओ ऐसे हो, हो सकता है कि और भी सी ओ ऐसे हो, लेकिन ये चीज़ इस इनके बारे में नहीं बता रही, इनके बारे में ये बता रही कि Metal Metal के बीच एक बॉन्ड बनता है और ये तय है। बाकी कार्बन मोनोक्साइड ब्रिजिंग करता है नहीं करता है वो बात ये नहीं बता रहा है, ये सिंपली बता रहा है कि भाई Metal Metal के बीच आपका एक बॉन्ड है। आई बात समझ में? चलो ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। दूसरा कह रहा है कि भाई आपके पास और एग्जांपल दे दिया, जैसे कि आपको, जैसे अभी आपने देखा, अभी आपको क्या देखा, अभी आपने, अभी आपने मान लो देखा M N two C O whole ten, तो इसमें Metal Metal Bond कितना निकला, एक निकला। तो अगर मैग्नीज में ये चीज़ हो सकता है तो इसके नीचे टेक्नीशियम है T C two C O whole ten, यहाँ भी Metal Metal Bond एक ही होगा। अगर टेक्नीशियन है तो rhenium two C O whole ten, उसके नीचे है तो यहाँ भी Metal Metal का बॉन्ड क्या होगा आपको, वन ही होगा। ठीक है, तो ये सभी क्या हो गए, ये सभी Isoelectronic है। ये सब क्या है आपको Isoelectronic, मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या है इनमें सेम है। तो नम आपको ये सभी क्या हो गया, Isoelectronic हो गए। आई बात समझ में? चलिए, जैसे कि आपके पास क्या करते हैं, देखिए रिलैक्स हो जाइए। जैसे कि हमने एक एग्जांपल देखा, आ, देखिए जैसे हम एक एग्जांपल देखते हैं आपको कुछ आइसो आइसो इलेक्ट्रॉन, आपको निकल गया ना Metal Metal Bond निकालने का तरीका, एग्जांपल करेंगे भी, some isoelectronic but not isostructural. हम कुछ एग्जांपल देखने जा रहे हैं जो Isoelectronic तो है लेकिन Isostructural नहीं है, जैसे कि F E C O whole five, ठीक है, W C O whole six और N I C O whole four, ठीक है। गौर से देखिए, इसके पास इलेक्ट्रॉन निकालिए तो आपके पास कितना निकलेगा, आयरन के पास क्या हो गया, आयरन के पास एच टू डी, अभी इलेक्ट्रॉन ही निकाल रहे हैं, एटीन इलेक्ट्रॉन वाला प्रिंसिपल ये हो गया, इसका काम, ये काम खत्म हो गया। Metal Metal Bond जब भी आएगा देख लेंगे। देखिए F E C O whole five क्या हो गया आपको, आयरन के पास एच टू डी सिक्स यानी आठ, कार्बन मोनोक्साइड क्या हो गया पाँच दूनी दस, तो क्या हो गया अट्ठारह electron. W C O whole six, W क्या हो गया क्रोमियम के नीचे आता है एच टू डी फोर यानी कि छः और यहाँ छः दूनी बारह, तो कितना हो गया अट्ठारह। यहाँ देखो तो nickel H two D eight तो क्या हो गया दस और चार दूनी आठ तो अट्ठारह। इन सभी के पास जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो क्या है अट्ठारह। ये सभी Isoelectronic है, लेकिन ये सभी साथ में Isostructural नहीं है, ठीक है। ये क्या हो गया, ये Isostructural नहीं है कि आयरन में पाँच सी ओ लगा हुआ है, टंगस्टन में छः सी ओ लगा हुआ है, निकेल में चार सी ओ लगा हुआ है। तो ऑब्वियस सी बात है, ये देखो ना इसमें पाँच सी ओ लगा हुआ है, एक दो तीन चार पाँच, इसमें छः लगा हुआ है, टंगस्टन है एक दो तीन चार पाँच छः, और निकेल में चार लगा हुआ है, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि क्या हो गया, ये सभी आपके अलग अलग एग्जाम है। जैसे ये टेट्राहेड्रल हो गई, ऑक्टाहेड्रल हो गई, ये क्या हो गया ट्राइगोनल बाइपिरामिडल हो गया। तो ये सभी Isoelectronic हैं, लेकिन क्या हो गया Isostructural नहीं है। और अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है, जो Isoelectronic भी हैं और साथ में Isostructural भी हैं, Isoelectronic and Isostructural, ठीक है, Isoelectronic भी और क्या हो गया Isostructural भी है। तो कौन हो गया, जैसे जैसे कि आपके पास एक से देखिए N I C O whole four, जैसे आपके पास C O C O whole four पे माइनस, जैसे F E C O whole four पे टू माइनस, ठीक है। जैसे आपके पास क्या हो गया आपको, जैसे आपके पास M N C O whole four पे क्या हो गया आपको थ्री माइनस, और जैसे आपके पास क्या हो गया C R C O whole four पे फोर माइनस। आप निकाल के देखिए सभी के पास एटीन इलेक्ट्रॉन ही आएगा, निकाल के काउंट कीजिए, सबके पास इलेक्ट्रॉन क्या आएगा एटीन ही आएगा, इसमें कोई शक नहीं है। और सभी क्या हो गए टेट्राहेड्रल, देखो ना टेट्राहेड्रल चार को सी ओ, चार सी ओ, चार सी ओ, चार सी ओ, चार सी ओ, क्या फर्क पड़ता है उस पर निगेटिव पॉजिटिव चार्ज से? उसके ऊपर कोई चार्ज है तो इससे उसका स्ट्रक्चर थोड़ी ना प्रभावित होता है। क्या उसके स्ट्रक्चर से, मतलब उसके चार्ज से उसका स्ट्रक्चर को कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। समझ रहे बात को? चलिए अब यहाँ बारी है कि अभी हम लोगों ने जब पढ़ा थोड़ी देर पहले, अभी जो हम लोगों ने थोड़ी देर पहले पढ़ा कौन, अभी हम लोगों ने पढ़ा था M N two C O whole ten, इसका स्ट्रक्चर देखने की बारी है, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है गौर से देखिए। ये रहा आपका ये रहा एम एन, यहाँ एक और एम एन है, यहाँ पे क्या गौर से देखिए C O C O C O C O, फिर सी ओ, फिर सी ओ, फिर सी ओ, फिर सी ओ। अब देखिए भाई, एक आपको पता है कि एक बॉन्ड बनता है, अब बाकी सब सी ओ ऐसे है, एक सी ओ पीछे भी है। ये देखो, तो इस तरह से क्या कर सकते हैं हम लोग, यहाँ दिखाया कि हाँ भाई एक बॉन्ड है। अच्छा, इसका पॉइंट ग्रुप क्या होगा सोच के देखिए, तो सब एक तरफ है ना, तो डी फोर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। पॉइंट ग्रुप पढ़ते रहिए, काम आएगा आपको, ठीक है। तो ये डी फोर डी हो जाएगा। हाँ, यहाँ मैग्नीशियम के बदले आप टेक्नीशियम रख सकते थे, रेनियम रख सकते थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, स्ट्रक्चर सिमिलर आता। समझ गए बात को? चलिए अब चलिए वापस चलते हैं किसमें, हमने भी ये देखा है कौन सा, ये वाला Metal Metal Bond देखा है। चलो आगे देखते हैं Metal Metal Bond. ये कलर सूट नहीं कर रहा है इस पर, एक मिनट रुकिए, ये कलर सूट नहीं कर रहा है, वापस से इस कलर पे आते हैं, ठीक है, इस पे सब कुछ दिख जाता है अच्छे से। चलो कहाँ वक्त थे हम लोग, एक नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं भाई। क्या है नेक्स्ट एग्जांपल हमारा, सी ओ टू सी ओ हॉलेट, ठीक है, ये सी ओ टू सी ओ हॉलेट है। आपको सबसे पहले मैंने क्या सिखाया थोड़ी देर पहले, देखिए आपको कैसे निकालना सिखाया था Metal Metal Bond. सबसे बोले बोला था कि ए निकालिए, फिर बी निकालिए, और उसके बाद फिर क्या निकालिए, B by B, B by two कर दीजिए, यही था ना। गौर से देखिए तो यहाँ पर कितना हो गया, कहाँ है भाई, सबसे पहले क्या था, ए निकाला, सबसे पहले हम लोगों ने ए निकाला, ए कैसे निकाला भाई, टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कर लिया, फिर बी कैसे निकाला, N into eighteen minus A कर दिया तो बी निकल गया, और बी बाई टू कर देंगे तो Metal Metal Bond आ जाएगा। आप बोलोगे सर आप बात तो सही है सर, लेकिन हमने इस फॉर्मूला को समझे नहीं सर कि ये काम कैसे कर रहा है, ये हमने कैसे कर रहा है नहीं समझ रहे हैं। देखो सबसे पहले हम इसको क्या करते हैं, ए निकालो, मतलब नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन। आप बोलोगे सर सी ओ है sir cobalt, S two D C one होता तो नाइन होता, तो nine into two plus carbon monoxide में आठ है तो आठ दूनी सोलह, सर कितना हो गया, नौ दूनी अट्ठारह, सोलह आठ दूनी सोलह, तो सोलह और अठारह कितने हो गए अभी, तो ये हो गया आपको थर्टी फोर में। वेरी गुड, यानी बाहर का इलेक्ट्रॉन कितना निकला आपको, थर्टी फोर निकला। अब बी चेक करो, आप ये चेक करो कि अगर दो मेटल के हिसाब से तो क्या होना चाहिए था, अट्ठारह दूनी चौंतीस होना चाहिए था, दो मेटल के हिसाब से क्या होना चाहिए, अट्ठारह दूनी क्या होनी चाहिए, छत्तीस होना चाहिए कायदे से। Eighteen electron rule per metal follow करता तो दो इलेक्ट्रॉन की दो के हिसाब से कितना होना चाहिए, अठारह दूनी छत्तीस, लेकिन है कितना, चौंतीस, तो ये गैप कितना निकला, तो ये गैप निकला आपको दो का, यानी दो इलेक्ट्रॉन यूज हो रहे हैं किसमें, बॉन्ड बनाने Metal Metal. और अब बी बाय टू क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि दो इलेक्ट्रॉन का एक बॉन्ड बनता है, तो यहाँ दो इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड बना है, इसका मतलब दो बटा दो बराबर क्या हो गया, एक आ गया, यानी कि Metal Metal Bond कितने आ गए, तो Metal Metal Bond आपको एक आ गए। समझ रहे बात को कि Metal Metal Bond कितने आ गए आपको, एक आ गए। आई बात समझ में? चलिए अब जरा चेक कीजिए इसको, ये कैसे हो रहा है।
देखिए अब इसका स्ट्रक्चर चेक करते हैं। जैसे हमारे पास क्या हो गया ना, ये देखिए ये हो गया कोबाल्ट, यहाँ भी हो गया कोबाल्ट, यहाँ Metal Metal Bond क्या हो गया, एक हो गया, ठीक है। हाँ अब आपके पास कितना हो गया, आठ सी ओ हो गया ना, तीन सी ओ ऐसे, तीन सी ओ ऐसे। देखो ये कोबाल्ट वाला सी ओ है, ये कार्बोनाइल वाला सी ओ है, और एक सी ओ ऐसे और एक सी ओ ऐसे। आई बात समझ में? और ये क्या हो गया आपको, तो ये आपको सॉलिड फॉर्म हो गया। ये कौन सा फॉर्म हो गया आपको, तो ये सॉलिड फॉर्म हो गया। या ये भी कह सकते हैं कि म्यू टू सी ओ, क्या कह सकते हैं यहाँ पर कि जो सी ओ है वो क्या करता है, ब्रिजिंग बना रहा है, ठीक है। ये क्या बना रहा है, ब्रिजिंग बना रहा है। और इसका पॉइंट ग्रुप क्या हो जाएगा भाई, इसका पॉइंट ग्रुप कैसा हो जाएगा, तो पॉइंट ग्रुप इसका क्या हो जाएगा, गौर से देखिए, इसका पॉइंट ग्रुप इसका यहाँ से ऐसे हो जाएगा। तो इसका स्ट्रक्चर ये ऊपर है, ये ऊपर है, जबकि ये आपको क्या हो गया, ट्राइगोनल, मतलब ट्राइगोनल में बना हुआ है ये, तो ऐसे काटेगा यहाँ से, ठीक है, सी टू होगा, पहले सी टू होगा, फिर यहाँ सी थ्री तो नहीं होगा, यहाँ पर सी थ्री तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि यहाँ से घुमाने पे ये नहीं घूम, ये तो ऊपर नीचे, तो यहाँ से सबसे पहले क्या हो जाएगा, यहाँ से घुमा दो, तो यहाँ से घुमाने पे क्या मिलेगा, सी टू मिलेगा, ठीक है, और सी टू यहाँ से ही मिलेगा। अगर देखो सी टू यहाँ से मिल रहा है तो सी टू यहाँ से भी नहीं, सी टू यहाँ से नहीं मिलेगा, लेकिन सी टू मिलेगा यहाँ से, यहाँ सी टू मिल सकता है, सी टू यहाँ से मिल सकता है, इसका मतलब डी टू तो आ ही गया। और आपको ज़रा गौर से देखिए कि इस स्ट्रक्चर को आपको क्या कर सकते हैं, ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है इसको पर, इसको परपेंडिकुलर हम काट सकते हैं इसके साथ के साथ, तो यानी क्या हो गया, डी टू एच हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया आपको, डी टू एच हो गया। लेकिन आप एक आपके यहाँ पर क्या बोले कि ठीक है सर, हम एक काम करते हैं, इस वाले बॉन्ड को हटा के अलग अलग कर देते हैं। मतलब क्या मतलब है आपका, तो सर मतलब ये है कि हम इसको अलग अलग करने जा रहे हैं, ठीक है। कैसे अलग अलग कीजिएगा, सी ओ सी ओ सर सारे सी ओ को यहाँ खोल दीजिए सर, इस तरह से सारे सी ओ को खोल दीजिए। अगर सारे सी ओ को खोल दीजिएगा सर तो एक दूसरे के आमने सामने आ जाएंगे, और ये क्या हो जाएगा आपको, ये आपको हो जाएगा आपको फिर सी टू सी फोर, यहाँ सी फोर हो जाएगा, यहाँ सी टू हो जाएगा, तो ये डी फोर हो जाएगा, और बीचों बीच का आपको क्या हो जाएगा, ये बीचों बीच इस तरह से यहाँ से कट जाएगा, तो डी फोर यहाँ से भी कटेगा और ऊपर से भी कटेगा, तो ये हो जाएगा डी फोर एच। क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा डी फोर एच, ठीक है। चलिए आगे बढ़ बात करते हैं। जैसे कि हमारे पास एक एग्जांपल है F E two C O whole nine, ठीक है। हमारे पास नेक्स्ट एग्जांपल है F E two C O whole nine. आप जाके पॉइंट ग्रुप को अच्छी तरह पढ़ लीजिए ना, ठीक है, पॉइंट ग्रुप अच्छी तरह पढ़ लीजिए। देखिए हम्म देखिए नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हमारे पास नेक्स्ट है क्या है हमारे पास, नेक्स्ट है हमारे पास F E two C O nine, ठीक है। हमारे पास क्या है F E two C O nine. अगर हमारे पास F E two C O nine है तो कैसे लिखेंगे इसको, ये देखिए आपके पास क्या हो गया, आपके पास सबसे पहले ए निकालना है, ए कितना हो गया आपको, तो आयरन है, आयरन आठ दूनी सोलह, सी ओ कितना हो गया नौ दूनी अट्ठारह, ठीक है, और कुछ है नहीं है, और कुछ नहीं, आठ दूनी सोलह और सोलह और अठारह कितना हो गया आपको चौंतीस, तो ए का वैल्यू चौंतीस हो गया। बी कितना निकालेंगे भाई, दो मेटल के लिए अठारह दूनी छत्तीस और माइनस क्या हुआ चौंतीस, तो कितना हो गया दो, इसलिए B by B is equal to क्या हो गया वन। तो यानी सिंपल देखिए ना, Metal Metal Bond कितना हो गया आपको, तो Metal Metal Bond कितना हो गया आपको यहाँ पर वन हो गया। F E two C O nine कैसे बनता है समझ लीजिए इसको, याद रखिए, ये रहा आयरन, ये भी रहा आयरन, ये Metal Metal Bond, और यहाँ पे एक सी ओ, यहाँ पे एक सी ओ, यहाँ भी एक सी ओ, मतलब तीन सी ओ है टोटल इस तरह, और बच गए छः, तो एक सी ओ यहाँ, एक सी ओ यहाँ, एक सी ओ यहाँ, उसी तरह एक सी ओ यहाँ, एक सी ओ यहाँ और एक सी ओ यहाँ। आई बात समझ में? तो इसका फॉर्मूला क्या हो गया हमारे पास, तो हमारे पास फॉर्मूला हो गया mu two C O whole three F E two C O whole six, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आ जाते हैं अब F E three C O twelve. क्या आ गया हमारे पास, F E three C O twelve आ गया। F E three C O twelve अगर आ गया तो कैसे निकालेंगे, तो ए का वैल्यू आपके पास क्या आया, ए का वैल्यू आपके पास एफ ई आयरन कितना हो गया, आयरन आठ हो गया, एस टू डी सिक्स, तो आठ गुना तीन प्लस सी ओ कितना हो गया बारह दूनी चौबीस, ठीक है। तो आठ तिया चौबीस और बारह दूनी क्या हो गया चौबीस, चौबीस दूनी क्या हो गया अड़तालीस हो गया। अगर अड़तालीस हो गए तो बी का वैल्यू कितना आ गया, तो बी का वैल्यू आपको कितना आ गया, आयरन आपको हो गया सोलह, आठ अठारह तिया चौवन और माइनस क्या हो गया फोर्टी एट, तो कितना आ गया भाई फिफ्टी फोर माइनस आपको सिक्स फोर्टी एट, तो क्या हो गया सिक्स आ गया, इसलिए B by two is equal to कितना हो गया थ्री आ गया। इसका मतलब यहाँ पर Metal Metal Bond कितने हो गए, तो Metal Metal Bond आपको यहाँ पर तीन आ रहे हैं। कैसे आएंगे भाई, आयरन है, आयरन है, आयरन है, एक बॉन्ड यहाँ, एक बॉन्ड यहाँ, एक बॉन्ड यहाँ, Metal Metal Bond आपको तीन आ गए। स्ट्रक्चर बनाने की जरूरत नहीं है आपको, बस आपको समझना है। C O C O C O C O C O C O C O C O C O C O, देखिए चार यहाँ, तीन यहाँ, तीन यहाँ, दस, अब बच गए तीन आपको, तो क्या करेंगे दस तीन दस नहीं, मतलब एक आपको बच गया, ये देखो दो, तो हो गए तीन आयरन है, तीन तीन छः तीन नौ और दो क्या हो गया आपको, तीन तीन छः और छः चार दस और दो बारह। तो आपके पास टोटल सीओ कितने हो गए, बारह हो गए आपके पास। तो F E three C O whole twelve, ठीक है। तो यहाँ Metal Metal Bond आपको मेनली निकालना था, क्या बना, तो Metal Metal Bond निकालना था, Metal Metal Bond आपको यहाँ तीन निकला। स्ट्रक्चर लिख दीजिए, क्या हो गया आपको, म्यू थ्री सी ओ कितने हैं आपके पास टोटल, तो दो, और उसके बाद क्या हो गया आपको यहाँ पर, तो ये हो गया आपको F E three C O whole ten. आप ये मत सोचना कि ये सी ओ मैंने इन दोनों के बीच लगाया, ये सी ओ वेरी वेरी कर रहा है, इन तीनों के बीच वेरी कर रहा है। ये जो सी ओ है ना वो क्या कर रहा है, तीनों के बीच वेरी कर रहा है। गौर से देखो, ये जो सी ओ है वो तीनों के बीच वेरी कर रहा है, ठीक है। वो सी ओ क्या कर रहा है, तीनों के बीच में इस तरह से वेरी करेगा। इसलिए हमने क्या लिखा यहाँ पर, हमने लिखा यहाँ म्यू थ्री सी ओ का हॉल कितना है आपको यहाँ पर टू, ठीक है। चलो उसके बाद हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है आपके पास, जैसे कि आ, आपके पास नेक्स्ट दिया हुआ है F E three C O twelve. गौर से देखिए, F E three C O twelve, R U three C O twelve और O S three C O twelve. भाई ये तो Isoelectronic हो गया, आपको तो पता है ना आयरन के नीचे क्या होता है रुथेनियम, रुथेनियम के नीचे क्या होता है ऑस्मियम होता है, ये तो आपको पता है। तो Metal Metal Bond कितना आया है, तो तीन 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 ही आएगा ना सबका। और बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा, बॉन्ड ऑर्डर कितना हो जाएगा, तो सर बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा कि Metal Metal के साथ जो बॉन्ड इस तरह से बना हुआ, देखिए बॉन्ड ऑर्डर की अगर बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है, ये जो बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा आपको, बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए, तो एक आयरन है, दूसरा आयरन है, तीसरा आयरन है, ठीक है। तो यहाँ पर आयरन आयरन के बीच कितने बॉन्ड बन रहा है, तो आयरन आयरन के बीच एक बॉन्ड बन रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर कॉन्सेप्ट खैर नहीं आएगा, आप बॉन्ड ऑर्डर कॉन्सेप्ट को हटा दीजिए यहाँ से। तो Metal Metal Bond कितने आ गए हमारे पास, तीन तीन करके मेटल बॉन्ड हमारे Metal Metal Bond आ गए। ओके, देखिए यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखनी होगी कि टॉप टू बॉटम जाने पे ब्रिजिंग प्रॉपर्टी क्या होती है, आपको इंक्रीज कर जाती है या डिक्रीज कर जाती है, क्या करती है सोच के देखिए। तो आपको होता क्या है कि जैसे जैसे ऊपर से नीचे आएंगे तो मेटल की का साइज बड़ा होता जाएगा, तो डिस्टेंस बढ़ता जाएगा ना, और अगर डिस्टेंस बढ़ता जाएगा तो उनके बीच जो ब्रिजिंग करने वाले ग्रुप थे वो उनकी टेंडेंसी क्या हो जाएगी, ब्रिजिंग की नहीं होगी ना। ये देखिए उनकी ब्रिजिंग की टेंडेंसी क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। तो ऊपर वाले ब्रिजिंग करते हैं, नीचे वाले ब्रिजिंग नहीं करते हैं, ठीक है। मतलब ऊपर वाले में ब्रिजिंग ग्रुप होता है, मतलब जो ग्रुप होते हैं सीओ वो ब्रिजिंग करते हैं जनरली, नीचे वाले आते आते क्या होता है, ब्रिजिंग नहीं हो पाती है, ठीक है।